मेरे कुछ वीडियोस है, जैसे कि Facebook Ads हो गया, या फिर e-commerce website में traffic कैसे लाए, तो ये वीडियोस जब मैंने बनाया है, तो इसमें अच्छे view आए, और जब view आए, तो वहाँ से बहुत सरे company honor है, जिनों ने मुझे Instagram में message किया, कि उनको personal consulting चाहिए, जिसके लिए वो pay करने को ready है, इविन कुछ लोगों को मैंने ये service भी दिया है, जिसने मैंने अच्छे अगासा पैसा भी कमाया है, और इसे को बोलते है consulting business, जहाँ पे आपका जो knowledge है, वो किसे business honor के साथ share करो, उनको guide करो, और वो आपको अच्छा पैसा देंगे, इंडिया में ये business बहुत boom में चल रहा है और आज की वीडियो में यही मैं आपको सिखाने वाला हूँ, कैसे आप consulting business शुरू कर सकते हो, क्या के चीज़े आपको ध्यान में रखना पड़ता है, कौन-कौन से tools होते है, कैसे आपको client मिलेगा, और service आप कौन सा दे सकते हो, तो वीडियो को शुरू करते है, और वीडि एक free gift भी है, तो definitely वो भी आप ले लेना, सबसे पहला है, define your niche and services, अब देखो Instagram में एक ID है, जिसका नाम है DZNIC, उनके पास 143K followers है, निक अल्मोस्ट देर लग उनके पास followers है, तो वो क्या करते है, वो business को सिखाते है, कि कैसे वो Instagram में growth कर सके, उससे related वो consulting करते है, और उसके लिए वो बहुत अच्छा पैसा charges करते है, तो इसी तरीकी से आपको सबसे पहले देखना होगा, कि आप किस चीज में अच्छे हो, कौन से service देने में आप best हो, और वो ही service आप अपने client को provide करवाना, कुछ consulting business ideas आपको देता हो, तो थोड़ा सा और आप clear हो जाओगे, जैसे क और के healthcare का consulting दे सकते है, या फिर visitor transform यहनी कोई offline business है, तो इसको कैसे online लेके जाना है, ब्राइडिंग consulting हो गया, interior को जो design होता है, उसका consulting हो गया, कि कोई घर बना रहा है, तो उसको कहा पर किती ऊपर में board देना है, 8 फिट देना है, 4 फिट देना है, तो यह सारे guides जो है, वो interior design के अंदर आता है, तो ऐसे बहुत सारे consulting business है, जो आप clients को दे सकते हो, second है tools, आप अगर consulting business करते हो, तो आपके पास कुछ tools होना चीए, जैसे कि सबसे पहला है calendar, अब यह जो tools है, यह क्या करता है, आपका client जो है, वो date देख सकता है, कौन-कौन सा available है, और उस date में, वो अपन tools है, वो survey and feedback का, आप अपने client से feedback तो लोगे न, क्योंकि आप feedback अगर नहीं लोगे, तो definitely आप grow नहीं कर पाओगे, तो आपको यह ध्यान में रखना है, कि जब एक बार consulting आप दे दो, उसके बाद आप feedback लो, उसके लिए survey monkey करके एक website है, वो आपे जाके आप feedback form बना सकते हो, जो है, वो है business plan, जब आप consulting business शुरू करते हो, तो आपके पास plan बना रहना चाहिए, एक outline complete रहना चाहिए, जिसमें आपको कुछ चीज़े add करना है, जिसके आपका target audience क्या होगा, जो आप service चूज कर, उसका market size क्या है, service offering क्या है, pricing क्या है, financial projection क्या है, marketing strategy, website कहा से बनाना है, office इसका location कहा होगा, अगर आप offline, अगर आप consulting करते हो, तो आपको एक location भी तो लेना पड़ेगा, तो location कौन सा best रहेगा, ये सारी चीज़े इसके अंतरगत आता है, by the way, मैं gift की बात कर रहाता हूँ, तो आपके लिए मैंने complete ebook बनाया, जो कि बिलकुल free मैं आपको देने वाल जाएगा, या तो इस ebook को मैं वा से हटा दूँगा, तो अभी के लिए free है, 29 days तक, 29 days के अंदर अगर आप वीडियो देख रहे हो, तो मेरे Instagram पेज में जाना, और वा से जाके उस ebook को download कर लेना, जो username है, आपको बाजू में दिख रहा है, और मैं link में description में दे दूँगा, then fourth है, how to get client, अब आपको client कहा मिलेगा, तो उसके दिखो बहुत सारी तरीक है, सबसे पहले है networking, आप जो भी service दे रहे हो, उसके industry के जो events होते है, आपको वा पे जाना है, और वा से आपको बहुत सारी client मिल जाए, second है content marketing, यानि आपको blogs बगर बनाना है, videos बनाना है, वा पे information देना है, तो definitely वा से भी जब उसको पढ़ने लोग आएंगे, तो वा से भी आपसे वो consulting के लिए request करेंगे, उनको भी consulting दे सकते हो, fourth है website and SEO, तो वही चीछ, website में आप feedback बगर लिख सकते हो, आपका जो भी client है, जिसको अपने पहले service दिया है, उसका feedback कैसा वो सारी चीए, और उसके बाद आपको business जरूर देंगे, और इसके साथ साथ आपको Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, ये सारे जगे में आपको information देना है, जिससे किसी को अगर आपकी service की need होगी, तो definitely वो आपसे contact करेंगे, अगला जो तरीका हुए reference, reference से भी तो बहुत अच्छे client मिलते हैं, जैसे कि आपने पहल outreach, आपको calls बगारा करने है, clients के लिए, आपको mail बगारा भीजना है, अपने site से आपको client ढूनने है, और उनको ये सारे mails बगारा करना है, उसके आपको copywriting बगारा सीखना पड़ेगा, तो वो सारी चीज़े आपको PDF में मिल जाएगा, तो ये कुछ तरीके है, कुछ basic तरीक इसको भी आप देख सकते हो, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो भी ये लाइक कर दू, सब्सक्राइब कर दू, मिलेंगे अपने वीडियो पे, तब तक लिए अपना ख्यार रखना, बाई, टेक क्यार